तो नव हेलो, उम्मीद करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे और अभी तक आप लोग स्वस्थ होंगे और अभी तक के सारे वीडियो आप लोगों ने देख लिया होगा। आज Day 7 है और बाल्यावस्था एवं बाल विकास अपना लोग पढ़ेंगे। आज अपना लोग इस किताब को देखेंगे कि इसमें किस प्रकार का क्वेश्चन आता है, किस प्रकार से बनाना है नोट्स और कैसे क्या करना है। तो हम ज़्यादा समय नहीं लेंगे, आप लोगों को यहाँ पर उल्टा करके हम दिखा देना चाहते हैं कि तीन चार क्वेश्चंस को मैंने एक क्वेश्चंस में कैसे तब्दील किया है। यहाँ पर देखिए, सबसे पहले अपना लोग का क्वेश्चन था वृद्धि एवं विकास की अवधारणा स्पष्ट कीजिए, वृद्धि से आप क्या समझते हैं, वृद्धि से क्या तात्पर्य है। इन सारे क्वेश्चंस को एक जगह मैंने लिख लिया है। विकास का क्या अर्थ है, ये सारे क्वेश्चंस आप लोगों को नोट के माध्यम से हम एक एक करके आप लोगों को बताते हैं। तो जो लोग अभी तक नए हैं वो लोग यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और प्ले लिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, Day 6 तक की वीडियो आप लोग देख लीजिएगा। अभी आप लोग Day 7 देख रहे हैं, teligram को join कर लीजिएगा ताकि आप लोग को रेगुलर अपडेट वहाँ पर मिलता रहता है और नोट्स भी वहीं पर मिलता है। तो वृद्धि एवं विकास क्या कहता है कि वृद्धि का अर्थ शारीरिक वृद्धि से है। वृद्धि का अर्थ कहाँ से होता है? शारीरिक वृद्धि से। मतलब कि अगर विभिन्न अंग जैसे शरीर के अंग हुए, उसका वजन बढ़ता है, आकार बढ़ता है, उन सब में जो भी परिवर्तन होता है, बढ़ना मतलब क्या, परिवर्तन हो रहा है, उसको हम लोग वृद्धि कहते हैं। और जबकि विकास क्या होता है? विकास होता है किसी लक्ष्य की ओर होती लगातार होती हुई परिवर्तन। विकास किसी लक्ष्य की ओर परिवर्तन होता है, जैसे मानसिक विकास होता है, शारीरिक विकास, शारीरिक विकास होता है, इसके बाद संवेगात्मक विकास होता है। ये सब चीज़ क्या होता है, ए, आपको विकास के अंतर्गत आता है। तो विकास प्राणी में होने वाला प्रगतिशील परिवर्तन होती है जो किसी लक्ष्य की ओर लगातार होती रहती है। रूप और आकार में परिवर्तन जो कार्य या चरित्र में गुणात्मक परिवर्तन लाते हैं विकास कहलाता है। विकास किसको कहेंगे? तो रूप और आकार में परिवर्तन जो कार्य या चरित्र में गुणात्मक परिवर्तन लाते हैं विकास कहलाता है। इसको आप लोग नोट कर लीजिएगा वीडियो पॉज करके, या नहीं तो आप लोग teligram join कर लीजिए, वहां पर आप लोग को सीधा नोट्स ही मिलता है। चलिए आगे हम लोग बढ़ते हैं, आप देखते हैं विकास, वृद्धि एवं विकास में अंतर क्या है। तो देखिए दोस्तों, क्वेश्चन लिखने का ढंग कुछ इस प्रकार का होता है। विकास, इधर आप लोग वृद्धि लिख दीजिएगा, इधर विकास लिख दीजिएगा। इसके बाद वृद्धि में क्या होता है, इसमें मात्रात्मक परिवर्तन होता है। जैसे लंबाई बढ़ेगी तो क्या इसको हम लोग मात्रा में गिन सकते हैं ना, इकाई, पाउंड, इंच, इस सब में गिन सकते हैं, वजन को गिन सकते हैं। जबकि क्या होता है विकास में, इसमें गुणात्मक परिवर्तन होता है। जैसे कोई, कोई बच्चा एकदम से मंद था और एकदम से तेज हो गया, इंटेलिजेंट हो गया, तो उसको हम लोग गिन सकते हैं, नहीं गिन सकते हैं। उसमें क्या होता है, गुणात्मक परिवर्तन होता है। यह केवल शारीरिक परिवर्तन को दिखाता है। वृद्धि क्या करता है, केवल शारीरिक परिवर्तन को दिखाता है, जैसे लंबाई, चौड़ाई, यह सब दिखाता है। जबकि ये क्या करता है, विकास संपूर्ण परिवर्तन को दिखाता है। अर्थात क्या कि जैसे मानसिक विकास हुआ तो शारीरिक विकास के साथ भी मानसिक विकास होता है। आज 5 साल के बच्चे, उत बच्चे के पास उतना नॉलेज नहीं रहता है जितना 12 साल के बच्चे के पास नॉलेज रहता है। तो क्या करता है, यह संपूर्ण परिवर्तन को दिखाता है। वृद्धि क्या होता है, परिपक्वता के साथ रुक जाती है, जबकि विकास क्या होता है, जीवन के विस्तार तक अनवरत चलता रहता है। अब परिपक्वता क्या होता है ये आप लोग नहीं समझते होंगे, इसको हम आप लोगों को बताएंगे। जबकि ये चलेगा Day 8 में, Day 8 में नहीं, Day 9 में ये चलेगा। अभी अपना लोग केवल वृद्धि और विकास के बारे में जानेंगे आगे पूरे वीडियो में।
देखिए बाल विकास की मूल सिद्धांत, मूलभूत सिद्धांत क्या होता है। विकास एक निश्चित प्रतिरूप होता है। विकास सामान्य से विशेष की ओर होती है। विकास की गति निरंतर चलती रहती है। विकास में भेद स्थिर रहते हैं। इन सब चीज़ को पॉइंट को हम अलग अलग डिस्कस करने वाले हैं। अभी आप लोग ये देखिए, शरीर के विभिन्न विभिन्न अंगों भिन्न भिन्न अंगों के विकास की गति अलग अलग होती है। बालकों का विकास क्रम मनुष्य मात्र के विकास से सामंजस्य रखता है। फ्राइडे फ्राइड के अनुसार बालक का विकास उसकी प्रेम या काम प्रवृत्ति के अनुसार होता है। अब पहला पॉइंट क्या था कि विकास एक निश्चित प्रतिरूप होता है। काहे होता है ये ये आप लोग नहीं जानते होंगे, इसको हम लोग आप लोगों को बताना चाहते हैं कि आप लोग गेस पेपर में बारह नंबर पेज पर देखिएगा, ये क्वेश्चन आया हुआ है। यहाँ पर आप लोग <clears throat> एक मिनट हम उल्टा लेते हैं। तो देखिए ये क्वेश्चन था, बाल विकास के मूलभूत सिद्धांतों का वर्णन कीजिए, या नहीं तो आएगा विकास के किन्हीं चार सिद्धांतों का वर्णन कीजिए। तो विकास एक निश्चित प्रतिरूप होता है। क्यों होता है? क्योंकि जब भी आप लोग देखते होंगे कि जाति या नस्ल, चाहे वो मानव जगत का हो या फिर पशु जगत का, विकास एक निश्चित प्रतिरूप के अनुसार ही होती है। विकास की गति और सीमा उस जाति या नस्ल में एक समान होती है। मनुष्य जाति में पहले बालक के अगले दांत निकलते हैं, बाद में पिछले। इसी प्रकार पहले वह खड़ा होना सीखता है और बाद में चलना सीखता है। इसलिए गैसलेल ने, गैसल एक मनोवैज्ञानिक का नाम था गैसल, गैसल उन्होंने कहा था कि बालकों के व्यवहार संबंधित अध्ययन से सिद्ध कर दिया गया है कि बालकों का व्यवहार संबंधी विकास होता है, वह एक निश्चित प्रतिरूप के अनुसार होता है। तो आप लोग समझ गए होंगे कि विकास एक निश्चित प्रतिरूप होता है। क्यों होता है? क्योंकि चाहे वह जगत, चाहे वह मानव जगत का लोग हो या फिर वह पशु जगत का हो प्राणी, उसमें अपने नस्ल के अनुसार ही जो भी परिवर्तन होता है, जो भी विकास होता है, वह अनवरत होता रहता है। जैसे मानव का क्या होता है कि पहले उसका अगला दांत निकलता है, फिर पिछला, पहले वह चलना सीखता है, इसके बाद इसके बाद खड़ा नहीं, पहले वह खड़ा होना सीखता है, इसके बाद चलना सीखता है। तो विकास एक निश्चित प्रतिरूप होता है। अब चल, अब चलिए दूसरा पॉइंट है, विकास सामान्य से विशेष की ओर होती है। तो देखिए विकास के मूल सिद्धांतों के अनुसार विकास की सभी प्रतिक्रियाओं में, चाहे वह शारीरिक हो या मानसिक हो, बालक की प्रक्रियाएं पहले सामान्य होती है, बाद में विशेष। बच्चा पहले अपने शरीर को चलाता है और फिर बाहें घुमाता है और उसके बाद वस्तुओं को पकड़ने का प्रयास करता है। इसी तरह वह पहले पहले बड़ी बड़ी वस्तुओं को देखता है, फिर छोटी छोटी वस्तुओं को पहचानने में भी ऐसा क्रम चलाता है। विकास सामान्य से विशेष की ओर होती है। तो देखिए आप लोग कभी भी बच्चे को देखे होंगे कि जैसे खिड़की के पास रख दीजिएगा, विंडो जिसको आप लोग बोलते हैं, खिड़की जो समझते हैं वो तो अच्छा से समझ लीजिएगा। जैसे किसी बच्चा को आप बेड पे रख दीजिएगा, वहाँ पर बगल में खिड़की रहता है, तो देखिएगा कि बच्चा उसको पकड़ के अपने तरफ खींचता रहता है, मतलब उसको लगता रहता है कि हम खिड़की के रोड को तोड़ देंगे, लेकिन उससे नहीं टूटता है। तब वह ज्यों ज्यों बड़ा होता है तब उसको समझ आता है कि नहीं, ये नहीं टूटने वाला, हम रोड उठा सकते हैं बट खिड़की नहीं, हम खिड़की का पल्ला खोल सकते हैं बट हम खिड़की नहीं तोड़ सकते हैं। तो विकास क्या होता है, सामान्य से विशेष की ओर होती है।
अब क्या कहता है कि विकास की गति निरंतर चलती रहती है। ऊपर से ऐसा लगता है कि बालक का विकास रुक रुक कर होता है, किंतु वास्तव में ऐसा नहीं होता है। विकास की प्रक्रिया सतत आबद्ध गति से चलती रहती है। शारीरिक व मानसिक शील गुणों का विकास श्रृंखला ही कड़ी के रूप में हो रहता है। कोई बात एकाएक नहीं होती है। विकास की प्रक्रिया निरंतर चलती रहती है। जब कभी भी विकास होता है तो एकाएक नहीं होता है। अगर शारीरिक विकास हो रहा है तो मानसिक विकास कुछ दिनों के लिए, कुछ समय के लिए, कुछ वर्ष के लिए रुक जाता है। जब मानसिक विकास होता है तो शारीरिक विकास नहीं होता रहता है। तो क्या होता है कि गति तो विकास की गति जो होता है वो तो निरंतर होता रहता है, लेकिन एकाएक नहीं होता है। वही बता रहा है। विकास में भी भेद होता है। विकास का भेद क्या होता है, स्थिर रहते हैं, कायम रहते हैं, इसको देखते हैं। जिस बालक का विकास प्रारंभ से तीव्र होता है उनका आगे भी वैसा ही रहेगा, तथा जिसका विकास शुरू से धीमी गति से चल रहा है उनका विकास आगे भी धीमी गति से ही चलेगा। यह बात मानती मानसिक विकास पर भी लागू होता है। गैसल और टर्मन ये दोनों क्या थे, मनोवैज्ञानिक थे। टर्मन के अनुसार जो बालक प्रारंभ में कुशाग्र बुद्धि के होते हैं वही आगे भी वैसे ही रहेंगे, तथा मंद बुद्धि वाले बालक बड़े होकर वही मंद बुद्धि वाले बने रहेंगे। सबसे पहले स्थिर का मतलब आप लोग क्या समझते हैं, देखिए मतलब समझ लीजिएगा तो आप लोग पॉइंट बाय पॉइंट समझ लीजिएगा। स्थिर का मतलब रुका हुआ, स्टॉप, मतलब विकास में भेद स्थिर रुका हुआ रहता है। जैसे किसी बालक का अगर विकास तीव्र गति से हो रहा है तो मरणोपरांत तक उसका विकास तीव्र गति से ही होगा। अगर किसी बालक में विकास एकदम मंद गति से हो रहा है तो मरणोपरांत तक उसमें गति क्या रहेगा, विकास की मंद ही रहेगी। तो यही कहता है। तो कहता है शरीर के भिन्न भिन्न अंगों के विकास की गति अलग अलग होती है, अलग अलग होती है। तो इसका अर्थ अगर आप लोग जान लीजिएगा तो इसका आप लोग अच्छा से कर लीजिएगा। तो देखिए क्या कहता है कि शरीर तथा मन के विभिन्न अंगों के विकास की गति भिन्न होती है। जन्म के समय शरीर के भिन्न अंग एक समान नहीं होते, वे बड़े छोटे होते हैं। अपना यह अनुपात बनाए रखने के लिए आवश्यक है कि उसका विकास भी भिन्नता लिए हो। यही कारण है कि शरीर के कुछ भागों का विकास तेजी से होता है तथा कुछ धीमी गति से। यही बात बालक की तर्क शक्ति, कल्पना शक्ति, स्मरण शक्ति के बारे में भी लागू होती है। यद्यपि शरीर के विभिन्न अंगों के विकास की गति भिन्न भिन्न होती है, किंतु यह सब होने पर भी अधिकांश शील गुण परस्पर संबंधित होते हैं। शरीर के भिन्न भिन्न अंगों के विकास की गति अलग अलग होती है। देखिए, जब कभी भी बच्चा पैदा लेता है तो उसका कुछ अंग छोटा रहता है, कुछ अंग बड़ा रहता है। तो उसमें जरूरी बात यह नहीं ना है कि विकास अगर छोटे अंगों का हो रहा है तो बड़े अंगों का भी विकास होगा। जरूरी नहीं है बड़ा अंग का विकास हो रहा है तो छोटा अंग का भी विकास हो। तो ये सब क्या होता है, अलग अलग समय पर अलग अलग प्रकार से होता है। तो वही इस पॉइंट का मतलब निकलता है। इसके बाद देखिए कि छः नंबर पॉइंट में आता है, बालक का विकास क्रम मनुष्य मात्र के विकास के सामंजस्य रखता है।
इसमें हमको बताया जा रहा है कि इस सिद्धांत का प्रतिपादन स्टेनले हॉल ने किया है। स्टेनले हॉल ने किया है। उनका कहना है कि जिस तरह मनुष्य अपनी प्राकृतिक व बर्बर अवस्था से ऊपर उठकर सभ्य बनता है, उसी प्रकार बालक भी अपने जीवन में प्राकृतिक अवस्था को पार करके सभ्य समाज में रहने योग्य बनता है। बालक अपने पशु स्वभाव को धीरे धीरे छोड़कर सदाचारी बनता है। यह विकास के सिद्धांत के अनुसार ही होता है। बालकों का विकास क्रम मनुष्य मात्र के विकास से सामंजस्य रखता है। पहले क्या होता था कि पहले अपना लोग में पाशविक पशु वाला जो भी व्यवहार था वो अपना लोग के अंदर था। पहले तो हम अपना लोग भी पशु के समान ही थे। आज से पच्चीस सौ छब्बीस सौ वर्ष पहले अगर इतिहास पढ़े होंगे तो आप लोगों को नॉलेज होगा। इतना वर्ष पूर्व क्या थे, चिंपैंजी थे। इसके बाद धीरे धीरे मतलब पशु वाला ही पहले अपना लोग का माथा रहा करता था। इसके बाद धीरे धीरे माथा भी अच्छा हुआ, शकल अच्छा हुआ, चेहरा अच्छा हुआ। इसके बाद मनुष्य बने, इसके बाद मनुष्य रूप में अपना लोग रहते हैं। इसके बाद सातवां पॉइंट है, फ्राइड के अनुसार बालक का विकास उसकी प्रेम या काम प्रवृत्ति के अनुसार है। उन्होंने बालक के प्रेम प्रदर्शन की चार अवस्थाएं बताई हैं। प्रथम अवस्था में बालक स्वयं अपने आप से ही प्रेम करता है और अपने आप आप मोहित रहता है। जब बच्चा पैदा लेता है तो आप लोग देखते होंगे कि वह अपने अपने प्रेम में धुन रहता है। उस ससुरा को कहीं भी इधर उधर का कोनो बात समझ में नहीं आता है, लेकिन अपना इसको एकदम कभी पैर छिटपिटाएगा, कभी पैर का पैर का उंगली मुंह में लगा, कभी हाथ का उंगली मुंह में लगा। उसको मतलब दुनिया में क्या चल रहा है नहीं चल रहा है उसका कोनो अथी उसको कोनो तात्पर्य नहीं है, उसको कोई ज़रूरत नहीं है जानने का। जैसे कोरोना में पूरा देश डरा हुआ है लेकिन वो अपना मस्ती में धुन है, वही करा कहता है वह अपने आप में मग्न रहकर खेलता रहता है, उसके खेल उसी तक सीमित रहते हैं। आत्मा मोहन की वह अवस्था बालक के शैशव काल में पाई जाती है। दूसरी अवस्था बाल्यकाल की है, इसमें बालक अपने माता पिता से प्रेम करता है। जब बच्चा धीरे धीरे बड़े हो जाते हैं तो देखते होंगे कि वो अपन अपने मम्मा पापा मम्मी पापा के गोदी में चले जाते हैं, लेकिन ऐली बैली के गोली गोदी में बिल्कुल नहीं जा सकते हैं। काहे नहीं जा सकते हैं? काहे कि उससे उसको डर लगता रहता है और मम्मी पापा को क्या करते हैं, वो प्रेम करते रहते हैं। तो फ्राइड का मत है कि इस अवस्था में लड़का माँ की ओर और, लड़की पिता पिता की ओर आकर्षित होते हैं तथा अपने ऊपर पूरा अधिकार चाहते हैं। तीसरी अवस्था में बालक समलिंगी बालकों में प्रेम भाव स्थापित करता है। तीसरी अवस्था में क्या होता है, जब बालक बड़े हो जाते हैं तो वो एकदम प्रेम चाहता रहता है, तो उसी अवस्था में लोग गलती कर लेते हैं प्रेम करके। जो जो इसमें भी कितने सारे हमारे स्टूडेंट होंगे उसको प्रेम हो गया होगा, बट क्या है कि प्रेम कभी होता ही नहीं है यार, अट्रैक्शन होता है वो। हम बार बार वीडियो में बताते हैं कि प्रेम कुछ नहीं होता है। अगर कोई कहता है हम प्रेम करते हैं, तो प्रेम बिल्कुल गलत है। प्रेम कृष्ण भगवान किए थे राधा जी से। अभी का जितना भी लड़का प्रेम कर रहा है या लड़की प्रेम कर रही है, उसको अट्रैक्शन हो रहा है उसके रूप से, उसके चेहरा से, उसके बॉडी से। चलिए तो आज के लिए इतना ही, कल अब आगे वीडियो देखेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। अगर चैनल पर नया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसा लगा।